Hello student, स्वागत है आपका अपने चैनल TAIYARI JEET में। आज हम देखने वाले हैं एटग्रेड अभ्यास पुस्तिका गणित कक्षा 7, जो आपको यहाँ पर 2024-25 में भरने के लिए मिली हुई है। इसका हमने संपूर्ण हल यहाँ पर कर रखा है। यदि आपने नहीं देखा है तो वीडियो के लास्ट तक आपको यहाँ पर संपूर्ण हल का जो प्लेलिस्ट है वो मिल जाएगा। तो इसमें हम वीडियो को देखने वाले हैं अध्याय 12, जिसमें आपका नाम है इसका सममिति। तो सममिति क्या होती है? एक ऐसी रेखा होती है किसी भी आकृति की जिसको यदि हम दोनों साइड से फोल्ड करें और जोड़ें एक साइड से, तो ये क्या है कि एक दूसरे को दोनों भाग ढक लेते हैं। जैसे कि आप इसमें देख सकते हैं कि इससे बीच के काट देंगे और काटने के यदि बाद हम इसको फोल्ड करेंगे तो ये दोनों एक दूसरे को पूरी तरह से ढक लेंगे। इसी को बोलते हैं सममिति रेखाएं। इसके बाद इसमें घूर्णन होते हैं। घूर्णन मतलब घुमाया जा सकता है, जैसे 90, 180, 270 और 360, ये घूर्णन कोण होते हैं। तो सबसे पहले हम इसकी ओटी लगा लेते हैं, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, और इसके जो प्लेलिस्ट है वो आपको वीडियो के लास्ट तक यहाँ पर दे दिया जाएगा। तो पहला हमारा क्वेश्चन दिया गया है, एक विषमबाहु त्रिभुज में सममित रेखाएं होती हैं। तो ऑप्शन है 1, 2, 3 या 0। तो इसका सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी 0 होती हैं। अगला क्वेश्चन आपका दिया गया यहाँ पर, अक्षर ई में कौन सी सममिति है? तो रैखिक सममिति, घूर्णन सममिति, रैखिक व घूर्णन सममिति दोनों, या फिर दोनों में से कोई नहीं। तो इसका सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर पहला। इसके बाद अगला क्वेश्चन है आपका तीसरा। तो तीसरे में क्या दिया गया है, वृत्त में कितनी सममित रेखाएं होती हैं? तो ऑप्शन है 1, 2, 10 या फिर अनेक। तो इसमें कितनी होती हैं? अनेक होती हैं। इसके बाद अगला क्वेश्चन है आपका चौथा। तो क्या लिखा हुआ है यहाँ पर देख लीजिए। तो यहाँ पर लिखा है, राखी ने सेब को सममित रेखा से दो हिस्सों में बांट दिया, सही आपको हिस्सा पहचानना है। तो यहाँ पर देखिए, सममित रेखा वो रेखा होती है जो इसको अगर दोनों साइड से मोड़ें या फिर झुकाएं तो एक हो जाए। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। इस प्रकार से हम काटेंगे तो इतना ही भाग इस साइड रहेगा, इतना ही भाग इस साइड रहेगा, यानी दोनों साइड बराबर भाग रहेगा। अगला क्वेश्चन है आपका, एक समबाहु त्रिभुज में घूर्णन सममिति का क्रम क्या है? तो ऑप्शन है आपका 1, 2, 3 या फिर 4। तो इसके घूर्णन क्रम कितने होते हैं? 3 होते हैं। इसके बाद हम अगला क्वेश्चन देखेंगे छठवां। ये हमने ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कंप्लीट कर लिए हैं। तो ये रहा हमारा क्वेश्चन नंबर 6। तो इसमें देखिए क्या लिखा है। तो यहाँ पर दिया गया अपने आसपास के परिवेश में सममिति दर्शाने वाली कुछ आकृतियों के उदाहरण देने हैं। तो देखिए यहाँ पर मधुमक्खियों के छत्तों, फूलों, पेड़ की पत्तियों, धार्मिक चिन्हों, कंबलों और रूमालों में सममित आकृतियाँ दिखाई देती हैं। तो ये हमारा आंसर इसका। इसके बाद अगला क्वेश्चन है आपका सातवां। यहाँ पर लिखा किसी भी एक वस्तु की आकृति बनाकर उसकी सममित रेखा को बांटिए। तो यहाँ पर बताइए, तो यहाँ पर ये आंसर है। तो इसको देख लीजिए, ये चित्र बना लीजिए आप अच्छे से और इसका जो आंसर है वो कंप्लीट कर लीजिए। ये इस प्रकार से आपको बना लेनी है ड्राइंग। चाहे तो आप नाम भी दे सकते हैं ए, बी और सी। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन आठवां हमारा ये होने वाला है। तो यहाँ पर क्या दिया गया है आठवें क्वेश्चन में, तो आठवां क्वेश्चन दिया गया है, आप निम्न लिखित आकृतियों की सममित रेखा के लिए अन्य क्या नाम दे सकते हैं? जैसे कि एक सम द्विबाहु त्रिभुज में, तो इसको क्या कहेंगे? जो असमान रेखाओं के संगत शीर्ष लंब या मध्य का, ये नाम देंगे हम, ठीक है। तो यहाँ पर एक ऑब्लिक लगा लीजिएगा। इसके बाद वृत्त में क्या देंगे? तो वृत्त का व्यास होगा सममित रेखा। अगला क्वेश्चन है आपका यहाँ पर, तो अगला क्वेश्चन नौवें में क्या दिया गया है? तो नौवें में दिया गया है आपका अंग्रेजी वर्णमाला के बड़े अक्षरों को देखकर बताइए कि अंग्रेजी वर्णमाला में के कितने अक्षरों में सममित रेखाएं नहीं होती हैं, उनके नाम भी लिखना है। तो यहाँ लिखेंगे दस अक्षरों में सममित रेखाएं नहीं होती हैं, अक्षरों के नाम आपके यहाँ पर हो जाएंगे। तो क्या हो जाएगा? F G J L N P Q R S Z, तो ये आंसर होंगे। इसके बाद दसवां क्वेश्चन है आपका, तो यहाँ पर दसवां क्वेश्चन दिया गया, देखिए यहाँ पर लिखा एक समषटभुज बनाकर उसकी सममित रेखाओं की संख्या ज्ञात कीजिए। तो ये इस प्रकार से आपको चित्र बना लेना है इसको। इसके बाद सममित रेखाएं इसमें कितनी है? छः हैं, तो इसको कंप्लीट कर लीजिए। इसके बाद हमारा अगला क्वेश्चन होने वाला है, तो इसको देख लेते हैं। तो ये रहा हमारा क्वेश्चन नंबर ग्यारह है। तो इसमें क्या लिखा है देखिए, यहाँ पर देखा है दी गई आकृति के लिए घूर्णन सममिति का क्रम बताना है। तो यहाँ पर ये दिए गए हैं चित्र दो, तो पहले में आपका क्रम तीन की घूर्णन सममिति होगी, क्योंकि इस साइड को पहला घूमेंगे, फिर दूसरा घूमेंगे और तीसरी बार में हम वहीं की वहीं आ जाएंगे। इसके बाद इसमें आप देखेंगे इसमें कितनी है आपकी, यहाँ पर क्रम चार की घूर्णन सममिति होगी। इसमें कितने की होगी? चार की, क्योंकि पहला, दूसरा, तीसरा और फिर चौथा। इसके बाद हमारा अगला क्वेश्चन है बारह है। तो बारहवां क्वेश्चन आपका ये दिया गया है। इसमें क्या दिया गया है? इसमें ऊपर आपका दिया गया है चित्र में, तो यहाँ लिखा है आकृतियाँ दी गई हैं, इनको हमें पूरा करना है। तो आकृतियों को पूरा कर लीजिए, किस प्रकार से आपको करना है तो इस प्रकार से हो जाएगी। इस वाली आकृति को सेम टू सेम इसी प्रकार से बनाएंगे, इस साइड को यहाँ पर बनाकर इस साइड ऐसा करके वो ऐसा बन जाएगा जैसा कि यहाँ पर बनाया गया है। इसके बाद इसको गोल कर दीजिए पूरा, तो ये इस प्रकार से आकृति बन जाएगी। इस प्रकार से इसको आई को पूरा कंप्लीट कर लेंगे तो ये वाला आकृति बन जाएगा। तो इसको बना लीजिए। इसके बाद अगला क्वेश्चन है आपका तेरह है। तो तेरहवां क्वेश्चन ये दिया गया हमारा। तो इसमें लिखा हुआ है आपका, यहाँ पर आपको बताना है किसी आकृति को उसके केंद्र के परितः साठ डिग्री के कोण पर घूमने, घुमाने पर वह उसकी प्रारंभिक स्थिति जैसी ही दिखाई देती है। इस आकृति के लिए ऐसी स्थितियाँ कौन-कौन सी कोणों के लिए संभव होगी? तो 120, 180, 240, 300 और 360, ये आंसर है आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन है चौदह। तो इसमें क्या लिखा है देखिए, यहाँ पर ये दिया गया हमारा क्वेश्चन नंबर चौदह। तो तीन या चार विभिन्न सम बहुभुज की आकृतियाँ बनाकर सिद्ध कीजिए कि सम बहुभुज की भुजाओं और सममित रेखाओं की संख्या समान होती है।
तो यहाँ पर ये दिया गया है, तो ये आपके चित्र बना लेना है आपको, ये आपके आंसर हो जाएंगे। ठीक है, तो यहाँ पर ये हमारा त्रिभुज है, ये चतुर्भुज है, इसके बाद ये पंचभुज दिया गया है आपका, पंचभुज है। ठीक है, यहाँ पर ये पंचभुज है या सिक्स भुज आपका देख लीजिए, एक दो तीन चार पाँच छः, तो ये हमारा षष्ठ भुज है और ये आप देख ही सकते हैं ये आपका बारह भुज है। ठीक है, तो ये आपका आंसर हो जाएगा, इसको अच्छे से नोट डाउन कर लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका दिया गया है इसमें, तो इसमें क्या करना था आपको, इस वाली लाइन में आपको इस प्रकार से डायग्राम दिए गए थे, इनको आपको कंप्लीट करना था। तो यानी इसको कंप्लीट करेंगे तो ये कुछ इस प्रकार से बन जाएंगे चित्र। देखिए अच्छे से बनाना है आपको, तो ये चित्र आपका कंप्लीट होगा तो इस प्रकार से बन जाएगा। इसको हम कंप्लीट करेंगे तो इस प्रकार से आपका यहाँ बन जाएगा और इसमें आपको कंप्लीट करना है तो इस प्रकार से ये कंप्लीट हो जाएंगे। आशा करते हैं आपको वीडियो अच्छा लगा होगा, तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो मिलते हैं अगले वीडियो में।
यदि हमें सभी एटग्रेड किताबों के उत्तर देखने हैं तो हम किस प्रकार से देखेंगे, तो आपको क्या करना है, जिस प्रकार से ये वीडियो चल रही है हमारे चैनल पर, तो इस प्रकार से इसका नाम है जो TAIYARI JEET, तो इस पर आपको दबा देना है। जैसे ही आप इसको दबाएंगे तो आप यहाँ पर देखेंगे कि नया यहाँ पर पेज आ जाएगा। इस पेज में आपको क्या करना है, यहाँ पर आप पेज पर देख सकते हैं, यहाँ इसको थोड़ा ऊपर करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसमें ऑप्शन दिए गए हैं यहाँ पर प्ले लिस्ट, इस प्ले लिस्ट पर आपको दबा देना है। जैसे ही आप इस प्ले लिस्ट पर दबाएंगे तो दूसरा पेज यहाँ पर आ जाएगा। तो इस प्रकार से ये पेज आ चुका है। इस पेज में आप देख सकते हैं कि आपके यहाँ पर सब्जेक्ट दिए गए हैं, जिस भी सब्जेक्ट का आपको हल देखना है तो आप उस पर दबाएंगे। जैसे मान लीजिए हम यहाँ पर गणित पर दबा देते हैं, तो आपने गणित पर दबाया तो यहाँ पर देख सकते हैं गणित के सभी वीडियो यहाँ पर आ चुके हैं। जिसको भी आप देखना चाहते हैं उस पर आप क्लिक करेंगे वो देख लें।